हेलो गाइज, तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं B.Ed 2018 का क्वेश्चन। इससे पहले हम तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें 2021 का क्वेश्चन डिस्कस किए थे फर्स्ट वाले वीडियो में, उसके बाद हम स्टार्ट किए थे 2020 का और उसके बाद अपलोड किए थे आपको 2019 का, और अभी हम इस वीडियो में अपलोड करें 2018 का क्वेश्चन हम अभी डिस्कस करेंगे। और सारा क्वेश्चन जीके और जीएस का क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से आपको पता है कि 40 क्वेश्चन पूछा जाता है, तो 40 का 40 क्वेश्चन बताएंगे ताकि आप अपने तैयारी को थोड़ा एक कदम आगे बढ़ा सकें। बिना देर के हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आइए देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको है, ये क्वेश्चन आपको ऐसे ही फिजिक्स का क्वेश्चन है। पूछा है एक नॉटिकल मील कितने किलोमीटर के बराबर होता है। तो एक नॉटिकल मील जो होता है वो आपको 1.852 किलोमीटर के बराबर होता है। इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी। आप अच्छे से क्वेश्चन को देखें ताकि आपको याद हो जाए। आइए दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है 57 है, जहां तक सूर्य से दूरी का प्रश्न है, पृथ्वी किनके बीच स्थित है? देखिए ग्रह से क्वेश्चन पूछा है तो आपको पता है कि ग्रह की संख्या कितनी है, टोटल 8 ग्रह है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। तो आपको पूछ रहा है कि पृथ्वी किन दो ग्रहों के बीच स्थित है सूर्य से दूरी के अनुसार। तो पहला आता है आपको बुध, दूसरा आता है आपको शुक्र, तीसरा आता है आपको पृथ्वी, फिर आता है आपको मंगल। तो देख लीजिए यहाँ पर शुक्र और मंगल के बीच में आपको पृथ्वी स्थित है। आइए देखते हैं ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, शुक्र एवं मंगल। क्वेश्चन नंबर 58, निम्नलिखित में से सबसे अधिक किसका एटॉमिक नंबर है? तो देखिए सबसे ज्यादा जो एटॉमिक नंबर है इसमें से ये डर्मेस्टेटियम का है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 59 है हमारा, सामान्यतः स्थिति में पानी किस तापमान पर उबलता है? पानी उबलने का बात हो रहा था। देखिए पानी जो उबलता है, अगर फॉरेनहाइट की बात करेंगे तो 212 डिग्री फॉरेनहाइट पे पानी उबलने लगता है, लेकिन अगर हम सेल्सियस की बात करेंगे तो 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी क्या करता है, उबलने लगता है। और सेल्सियस में पूछता तो 100 डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन फॉरेनहाइट में पूछ रहा है तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा 212 degree Fahrenheit. Option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 60, सामान्यतः मानव शरीर का तापक्रम कितना होता है? देखिए मानव शरीर का तापक्रम पूछा है तो देखिए मानव शरीर का जो तापक्रम होता है वो लगभग में 37 डिग्री सेल्सियस होता है। अगर इसका सही डाटा लीजिएगा आप तो इसका आंसर होता है 36.9 डिग्री सेल्सियस होता है रियल डाटा, लेकिन 36.9 डिग्री सेल्सियस को हम लोग बोल सकते हैं लगभग में 37 डिग्री सेल्सियस, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। लेकिन अगर फॉरेनहाइट में पूछ लेता तो फॉरेनहाइट में होता है 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट। तो दोनों याद रखिए, अगर आपको फॉरेनहाइट में पूछता तो 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट, जब हम लोग नापते हैं तभी बताते हैं कि नहीं बुखार 100 हो गया, 101 हो गया, तो बस वो फॉरेनहाइट की बात करते हैं 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट। लेकिन अगर सेल्सियस की बात करेंगे तो 36.9 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पूछा है सेल्सियस में और 37 डिग्री सेल्सियस लगभग में ही होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
Question नंबर 61, एक गैलन कितने लीटर के बराबर होता है? देखिए एक गैलन जो होता है आपको लगभग में साढ़े चार लीटर के बराबर होता है, इसका आंसर हो जाएगा four point five four six, साढ़े चार लीटर के बराबर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 62, दो गैमीट के विलय से एक कोशिकीय संरचना का निर्माण होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे जाइगोट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। Question नंबर 63, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? देखिए अमेरिका के जो प्रथम राष्ट्रपति थे वो आपको जॉर्ज वाशिंगटन थे, और अभी अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? तो जो बाइडेन है, ये भी याद रख सकते हैं आप। Question नंबर 64, भारत की आजादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? देखिए भारत जब आजाद हुआ था उस समय पूछ रहा है कि इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था, तो उस समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री आपको क्लीमेंट एटली था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 65, भारत के संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए संविधान सभा से क्वेश्चन पूछा है, तो भारतीय संविधान सभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो आपको डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, लेकिन ये अस्थायी अध्यक्ष थे। देखिए दो क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकता है, तीन क्वेश्चन बनेगा। एक, भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो 6 दिसंबर 1946 को हुआ था भारतीय संविधान सभा का गठन। एक क्वेश्चन। दूसरा सभा, दूसरा क्वेश्चन आपको हो जाएगा कि इसके प्रथम अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? प्रथम अध्यक्ष आपको डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हो गए जो अस्थायी अध्यक्ष थे, 9 दिसंबर को हुआ था पहला। उसके बाद उसके जस्ट बाद 11 दिसंबर को एक अस्थायी अध्यक्ष चुना गया जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। तो दो क्वेश्चन याद रख सकते हैं आप कि तीन क्वेश्चन याद रख सकते थे कि संविधान सभा गठन कब हुआ था 1946 में, अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा 9 दिसंबर को बने थे, और 11 दिसंबर को कौन बने थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो अस्थायी अध्यक्ष थे। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। म्यांमार देश की राजधानी कहाँ है? देखिए म्यांमार देश की राजधानी जो है न्याय पियोटा है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। राजधानी पूछते रहता है, याद करके जाइएगा। Question number seventy sixty seven, Rajatarangini पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए राजतरंगिणी एक पुस्तक है जो कल्हण लिखा था, ये जो पुस्तक है उसको लिखने वाले थे कल्हण, और वो कश्मीर के इतिहास के बारे में इस पर चर्चा किया गया था। इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, एक कश्मीरी इतिहासकार। Question नंबर 68, विश्व आर्द्रभूमि दिवस किस दिन मनाते हैं? देखिए विश्व आर्द्रभूमि दिवस जो मनाते हैं हम लोग वो 2 फरवरी को मनाया जाता है। देखिए दिवस भी पूछ रहा है तो इसके लिए आप दिवस को भी याद करके रखिए। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 69, भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु कौन है? देखिए भारत का जो राष्ट्रीय जलीय जंतु है गंगई डॉल्फिन है, याद रखिए option number B. Question number 70, विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की विषय वस्तु क्या थी? तो 2018 का जो विषय वस्तु था पर्यावरण दिवस का वो आपको था प्लास्टिक प्रदूषण को पराजित करो। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 71, जून 2018 में संयुक्त राष्ट्र के अगले अध्यक्ष के रूप में कौन चुने गए थे? तो देखिए उस समय जो चुने गए थे आपको इक्वाडोर के विदेश मंत्री, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर।
Question नंबर 72, भारत में किनके जन्मदिवस पर शिक्षा दिवस मनाते हैं? देखिए भारत में जो जन्म दिवस मना, जन्म दिवस सॉरी शिक्षा दिवस मनाते हैं वो मौलाना अबुल कलाम आजाद के जन्म दिवस पर मनाते हैं, मतलब जन्मदिन पर मनाते हैं। और कब है ये? 11 नवंबर को, ये भी याद रख सकते हैं आप यहाँ से, 11 नवंबर। Question नंबर 73, दुनिया का सबसे बड़ा दूरबीन किस देश में? देखिए दुनिया का सबसे बड़ा दूरबीन ऐसे तो स्पेन में स्थित है, और स्पेन के बाद दूसरा स्थान आता है आपको संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। कहा है कि इसमें स्पेन का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। Question नंबर 74, 2018 रैंकिंग के अनुसार कौन सा देश सबसे ज्यादा असुरक्षित है? तो जब सबसे ज्यादा असुरक्षित देश आपको अफगानिस्तान है, option number C. Question number 75, Lok Sabha के अध्यक्ष कौन चुनता है? देखिए लोकसभा का जो अध्यक्ष चुनता है वो आपको लोकसभा के सदस्यगण ही चुनते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 76, मुक्त विश्वविद्यालय निम्न माध्यम से शिक्षा प्रदान करता है, ये दूरस्थ माध्यम से शिक्षा प्रदान करता है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। Question नंबर 77, प्राचीन भारत से आचार्य चाणक्य एक गुरुकुल में शिक्षक थे जो डैश में अवस्थित था। देखिए जो गुरुकुल के जो शिक्षक थे आचार्य, जिनका दूसरा नाम विष्णु गुप्त भी है, वो तक्षशिला के शिक्षक थे और इन्हीं का जो चेला था, शिष्य था, वो विष्णु क्या बोलते हैं चंद्रगुप्त मौर्य था, जो मौर्य साम्राज्य का स्थापना करता है। तो याद रखेंगे यहाँ से कि मौर्य साम्राज्य का स्थापना कौन किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य किया था। किसको हरा के किया था? तो घनानंद को हरा के किया था। और सहायता करने वाले कौन थे? तो चाणक्य ही थे। और चाणक्य का दूसरा नाम क्या है? तो चंद्रगुप्त, चाणक्य का दूसरा नाम क्या है? तो विष्णुगुप्त है। ये सब क्वेश्चन में एग्जाम में पूछ लेगा तो आप यहाँ से अच्छे से लर्न कर ले। Question नंबर 78, तीन भाषा सूत्र में क्या अंतर्निहित है? विश्वविद्यालय में तीन भाषा की पढ़ाई होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। Question नंबर 79, सफेद क्रांति से भारत किस मामले में स्वावलंबी हुआ है? तो दूध उत्पादन से। सफेद क्रांति का संबंध है दूध उत्पादन से, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 80, मॉन्टेसरी का नाम किससे जुड़ा हुआ है? तो प्री स्कूल शिक्षा से जुड़ा हुआ, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। Question नंबर 81, जिला स्तरीय शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान डाइट की स्थापना किसमें सुधार के लिए की गई? देखिए हर जिला में एक और डाइट का स्थापना किया गया, आप पूछा किसमें सुधार करने के लिए किया गया है, देखते हैं ऑप्शन में क्या सब है। तो देखिए आपको पता ही है कि प्रारंभिक शिक्षा में सुधार करने के लिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। Question नंबर 82, वैज्ञानिक स्वभाव का क्या मतलब होता है? तो वैज्ञानिक स्वभाव का मतलब होता है तर्क के साथ निर्णय लेने का स्वभाव होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। Question नंबर 83, भारत की खोज नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? देखिए भारत का खोज नामक जो पुस्तक है वो लिखने वाले थे जवाहरलाल नेहरू, ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी है, ये भी याद रखेंगे।
Question नंबर 84, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 किस उम्र के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है? यह आपको 6 वर्ष से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए। Question नंबर 85, मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या डैश होती है। देखिए मानव शरीर में जो क्रोमोसोम की संख्या होती है 46 होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 86, हमारे संविधान का कौन सा भाग मुफ्त एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है? यह आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्य नीति का निर्देशक सिद्धांत। Question नंबर 87, संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में डैश है। देखिए संविधान का जो अनुच्छेद इक्यावन उसमें नागरिकों का कर्तव्य लिखा गया। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 88, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रतिष्ठित व्यक्तियों को दिया जाता है? देखिए भारत रत्न है जो प्रतिष्ठित व्यक्ति को ही दिया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question नंबर 89, विश्व बाल मजदूरी निषेध दिवस डैश को मनाया जाता है। तो देखिए ये जो आपको मनाया जाता है बाल मजदूर निषेध दिवस, ये 12 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। Question नंबर 90, किसने कहा था कि सिद्धांत, निर्देशक सिद्धांत भविष्य में विधि निर्माण का आधार होना चाहिए? ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी बोले थे। इन्हीं को भारतीय संविधान का जनक भी कहा जाता है। Question नंबर 91, सर्व शिक्षा अभियान में डैश आयु के बच्चों को शामिल किया जाता है। देखिए सर्व शिक्षा अभियान में कितने साल के बच्चों को शामिल किया जाता है? तो 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों को इसमें शामिल किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। Question नंबर 92, गांधी जी का चंपारण आंदोलन डैश के लिए था। देखिए गांधी जी का जो चंपारण आंदोलन था वो नीले मजदूर की समस्या का समाधान करने के लिए था। Option number D. Question number 93, dash राज्य के साथ सबसे लंबा समुद्र तट है। देखिए किस राज्य के साथ सबसे लंबा समुद्र तट है? ये गुजरात के साथ है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। Question नंबर 94, रक्त में अधिक मूत्रीय अम्ल डैश बीमारी का सूचक है। तो देखिए गाउट बीमारी का सूचक है। Option number C. Question number 95, ये लास्ट क्वेश्चन है आपको। Question नंबर 95, कोहरा के समय हम लोग डैश के कारण देख नहीं पाते। देखिए कोहरा के समय हम लोग प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से नहीं देख पाते। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए टोटल 40 क्वेश्चन डिस्कस कर दिए। जीके जीएस से टोटल 40 क्वेश्चन पूछता है, इसलिए आप जीके जीएस का तैयारी अच्छे से करके जाए ताकि आपको एग्जाम में अच्छे नंबर, अच्छे नंबर आ सके। तो आप एक एक क्वेश्चन को सही से देखें, बार बार देखें ताकि रिपीट करे क्वेश्चन तो वो क्वेश्चन बन जाए। और क्वेश्चन देखने से आपको ये एक पैटर्न पता चलेगा कि एग्जाम में कौन सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन पूछता है, कैसा क्वेश्चन पूछता है, ज्यादा हार्ड पूछता है कि बेसिक पूछता है, ताकि आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाए और आप अच्छे से अच्छा नंबर उठा सके। चलिए, आपको वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much.